असलाम वालेकुम वेलकम टूदा इम्रान खान क्रेटिंग ओल आज हम बैटशिट की डिजाइन दिखाएंगे तो यह देखें यह सब हमें लगेगा यह हमारा तकेगा कवर है यह हमने एक बटर पर पर डिजाइन चाप लिया है और इसके लिए हमने चार कारबन लिया हमें ड यह हमारी चद्दर पर हमने इस तरीके से एक बित्ता हती नंगुर छोड़के है मतलब 10 इंच निचे से छोड़के हमने फिर बैटशिट की डिजाइन की छपाई की है हमने निचे से साड़े 10 इंच छोड़ा है क्योंकि वह फोल्ड इन में चला जाता है अब इस तरह का से ह बटर पेपर वपर उतार लिया हैं बस हमें इससे पैन न की की मदब से इस चो दोराना है वह कारपन की मदब से निचे इस difah जाएगा बहूत यासानी तरीके सच फजाता है लिजाइन और इसकी स्केश हमने कैसे बठर पेपर पर उता रहा है अगर आपको वह भी जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स के जरीए बता सकते हैं कि इस तरीके से हमें छापना है कि बहुत ही आसाने साथ बहुत ही खुब्चुरत लगता है अगले वीडियो में हम आप इसको कि अगले वीडियो में हम इसकी पैंटिंग की डिजाइन पैंटिंग किस तरीके से करेंगे वह दिखाएंगे आपको इस वीडियो में हमने च्छापने के बारे में बताया है कि इसे किस तरीके से च्छापा जाए तो प्लीज आप हमारा पूरा वीडियो देखें और हमें हमारे वीडियो करें शैर करें कमेंट करें और सब्सक्रायब करें ताके हमारे नेक्सट वीडियो की लिंक आपको मिल जाएं बिल्कुल जिस तरीके से हमने आर्ट की है उसे तरीके से उस पर पैंसिल सिरिफ फिराना है हमें इस तरीके से देखिए कार्बन की मतर्सिक दम आसानी से छपके उतर गया है यह हमने चार कोने पर इसा बॉर्डर बनाया है फोर साइड ऐसा बॉर्डर किया है बीच में से राउन तरीके से बनाया है बहुत ही खुबसूरत है यह चद्दर आप हमारे वीडियो को लाइक करें हम नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरी चद्दर कंप्लीट करके बताएंगे कि हमने इसकी पैंटिंग किस तरीके से की है तो इसकी पैंटिंग हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जरूर दिखाएंगे बस आईए इस तरीके से हमारे पूरी चद्दर छपके तयार है यह देखे हमने बीच में राउंड सर्कल का डिजाइन दिया है और बीच में एक बड़ा सा गुलाब रखा है इस तरीके के हमार नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको सबसे पहले मिल जाएं तो प्लीज गाइस हमें सपोर्ट करें और इसी तरीके से हमारे वीडियो देखें अल्ला हाफिज